हेलो माय डियर फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने YouTube channel S V E school पर। तो आइए देखते हैं विज्ञान विषय के अध्याय एक का पार्ट दो। पार्ट एक में हम लोगों ने देखा था कि कैसे बच्चे खनिज कुपोषण के, प्रोटीन कुपोषण, इनके कुपोषण से ग्रसित हो जाते हैं और किस किस तरीके की बीमारियां, किस किस तरीके के उनमें विकार पैदा हो जाते हैं। आज हम लोग उससे थोड़ा आगे बढ़ते हुए नेक्स्ट पार्ट के अंदर ये पूरा पार्ट कंप्लीट कर देते हैं, जिसके अंदर हम देखेंगे कि पानी के क्या दुष्प्रभाव होते हैं, कौन सा पानी पीना चाहिए, पानी को किस तरीके से पीना चाहिए, कौन कौन सा नशा नहीं करना चाहिए, नशे से कौन कौन सी बीमारियां होती है, और सबसे बड़ी चीज़ जो मेरे ख्याल से छोटी से छोटी सिटी से लेकर बड़े से बड़े शहर तक मिलावट होने लग गई है, प्रत्येक सामान में मिलावट हो रही है, वो मिलावट से संबंधित बातें हम इस अध्याय में देखने वाले हैं। तो आइए देखते हैं। तो माय डियर फ्रेंड्स, सबसे पहला पॉइंट आता है अपना पीने योग्य पानी के गुण, कि अपन जो पानी पी रहे हैं उसमें कौन-कौन से गुण होने चाहिए। तो पहला गुण होना चाहिए माय डियर फ्रेंड्स कि पानी के अंदर हानि पहुंचाने वाले सूक्ष्म जीव नहीं होने चाहिए। अब अपने अपन लेंस लगा के तो देखेंगे नहीं भाई पानी में सूक्ष्म जीव है या नहीं है। सूक्ष्म जीवों को मारने का एक ही तरीका है कि पानी को हमेशा उबाल कर फिर ठंडा करके पीना चाहिए। नेक्स्ट है माय डियर फ्रेंड्स, जल में आंखों से दिखने वाले कण एवं वनस्पति नहीं हो। गांवों में अब भी क्या हो रहा है, अपने सिटीज़ के अंदर तो नलों से पानी आ रहा है शानदार, कोई टेंशन नहीं, लेकिन गांवों के अंदर गांव की औरतें अब भी वही या तो कुएं से खींच के लाती है पानी या अपन हैंडपम्प से भर के ला रहे हैं। तो उनमें एक्चुअल में क्या होता है, जो कुएं से खींचा जाता है पानी उसमें कई सारी वनस्पतियां आके अपनी मटकी में आ जाती है। तो वो पानी हमेशा छान कर पीना चाहिए। इसलिए एक वो बना रखा है स्लोगन हमारी गवर्नमेंट ने भी कि पानी पीना छान कर और बेटी देना जानकर। नेक्स्ट है माय डियर फ्रेंड्स, पीएच हमेशा संतुलित होना चाहिए। आजकल क्या हो रहा है एक्चुअल में, पानी के अंदर मोस्टली सब जगह पानी के अंदर फ्लोराइड की मात्रा काफ़ी बढ़ गई है। तो पानी का जो पीएच है, पीएच क्या होता है माय डियर फ्रेंड्स, पीएच होता है एक सब सारणी होती है। अगर मान लो ये जो सात है इसका जो बैलेंस्ड है पीएच का, जहाँ पे ये ना तो ज़्यादा और ना कम होता है, वो कंडीशन होती है सात पॉइंट जीरो पॉइंट वाली। ओके माय डियर फ्रेंड्स, जैसे ही ये ज़्यादा होता है, सात से ज़्यादा हुआ तो ये हो जाता है क्षारीय। क्या हो जाता है? क्षारीय। और जैसे ही सात से कम हुआ, मतलब एक या दो की तरफ बढ़ा, तो इसको बोल देते हैं हम लोग अम्लीय। तो ये जो पानी का पीएच होता है ये हमेशा सात के आसपास होना चाहिए, मतलब एकदम मिडिल में होना चाहिए, ना ज़्यादा ना कम। ज़्यादा होगा तो भी नुकसान देगा, कम होगा तो भी नुकसान देगा।
नेक्स्ट देखते हैं my dear friends, oxygen पर्याप्त मात्रा में होनी चाहिए। अपन जो पानी पीते हैं उसका फॉर्मूला होता है एच टू ओ। क्या होता है my dear friends? पानी का जो फॉर्मूला होता है वो होता है एच टू ओ। अगर इसमें ऑक्सीजन ही पर्याप्त मात्रा में नहीं हुई तो ये भी पानी अपने लिए हानिकारक हो सकता है। ओके my dear friends, आजकल हम लोग देखते हैं कि कई जगह पीने का पानी अवेलेबल नहीं होने के कारण वहाँ लोग दूषित पानी को पीने के लिए मजबूर होते हैं, क्योंकि आदमी भोजन के बिना रह सकता है, कई दिन रह सकता है भोजन के बिना, लेकिन पानी के बिना अपने जीवन की कल्पना करना बहुत ही मुश्किल है। तो वहाँ के लोग जहाँ पानी नहीं मिल पाता है उनको, वो क्या करते हैं, जो दूषित पानी अपने आसपास में अवेलेबल होता है वही पीकर काम चलाने लग जाते हैं। क्योंकि आपने भी देखा होगा भाई, राजस्थानी में एक कहावत है, कन्ना मामा काणो मामू ही छोको। ओके my dear friend, तो जहाँ पे पानी नहीं मिल रहा होता है वहाँ पे वो लोग क्या करते हैं, वो उसी दूषित पानी को अपने जीवन यापन के लिए पेट में डाल लेते हैं और फिर वो दूषित पानी उनकी जान का ही दुश्मन बन जाता है, क्योंकि दूषित पानी हमारे शरीर में बहुत सारी बीमारियां उत्पन्न कर देता है। जैसे पानी के अंदर विषाणु, जीवाणु, प्रोटोजोआ नामक कृमि होते हैं, ठीक है। ये छोटे-छोटे सूक्ष्म जीवों के नाम हैं। ये सूक्ष्म जीव क्या करते हैं, अंदर घुसते हैं और कीड़े मकोड़ों के जैसे अपने शरीर की चीड़-फाड़ स्टार्ट कर देते हैं अंदर के अंदर ही। और इन कृमियों से कौन-कौन सी बीमारियां हो जाती है, हैजा और पेचिस जैसी बीमारियां हो जाती है। सुना होगा ना आपने कि गाँव का गांव ही हैजा से निमट गया। तो वो हैजा और पेचिस, पेचिस होते हैं बहुत ज़्यादा दस्त हो जाते हैं और वो रुकते ही नहीं है, कंटिन्यू आते ही जाते हैं, कंटिन्यू आते ही जाते हैं। वो बीमारियां किसके कारण होती है, इस दूषित पानी की वजह से। इस दूषित पानी के जो जीवाणु, विषाणु और प्रोटोजोआ नामक कृमि, कृमि क्या होते हैं, सूक्ष्म जीव जो कीड़े मकोड़े पानी के, जो अपने को नंगी आंखों से दिखाई नहीं देते, लेकिन वो पानी के अंदर मौजूद रहते हैं। कौन से पानी में, दूषित पानी में। नेक्स्ट है वायरल संक्रमण। अब वायरल संक्रमण आपने सुना होगा कि वायरल बुखार हो गया साहब, ठीक है। तो वायरल संक्रमण के अंदर क्या होता है, इससे दूषित पानी से वायरल संक्रमण भी हो जाता है। वायरल संक्रमण के अंदर कौन कौन सी बीमारी आ जाती है, हिपेटाइटिस, नेक्स्ट है फ्लू, कोलेरा, टाइफाइड और पीलिया रोग। अब इनमें से मेरे ख्याल से हिपेटाइटिस आपके लिए नया नाम होगा, लेकिन फ्लू, टाइफाइड और पीलिया ये तो आपने सुना ही होगा। टाइफाइड कहते हैं, टाइफाइड किसको कहते हैं आपने सुना है क्या? गांवों में बोलते हैं अपने के नखाड़ो नखड़ गयो, जो वो निखाड़ा बोलते हैं वो यही टाइफाइड रोग होता है, जिसके अंदर आदमी शरीर से बेजान हो जाता है, उसको दिन भर बुखार आती रहती है या फिर वो काम करने लायक उसका शरीर नहीं होता है। दूषित पानी से ये भी हो सकता है।
नेक्स्ट देखते हैं my dear friends, Rajasthan में एक समय सन 2000 के पहले एक रोग चला था बाला एवं नारू। बाला आप यार याद रख सकते हो, अक्षय कुमार की जो मूवी आई थी अभी अभी थोड़े दिनों पहले, उसके अंदर एक गाना था बाला बाला नाम से। ओके my dear friends, तो बाला नाम वहाँ से याद रख से रख सकते हो। और बाला गाने के अंदर नारियाँ बहुत ज़्यादा नाच रही थी, तो ये नारू वहाँ से याद रख सकते हो। तो कौन सा रोग हो गया? बाला एवं नारू रोग। ये किसके कारण हुआ? जैसे पानी के अंदर ये ये कृमि थे मौजूद, विषाणु, जीवाणु, प्रोटोजोआ, वैसे ही उस टाइम पे एक अलग पैदा हो गया था कृमि, उस उसका नाम था ड्रेकनकुलस मेडिनेंसिस। क्या नाम था साहब? ड्रेकनकुलस मेडिनेंसिस। टुकड़ों में करके बोलो इसको, तब बोलने में आएगा। वर्ड थोड़ा सा लंबा है, लेंथी है, लेकिन टुकड़ों में बोलेंगे तो हो जाएगा और याद भी हो जाएगा। मेमोराइज करना कोई ज़्यादा कठिन काम नहीं है। ड्रेकनकुलस मेडिनेंसिस नामक कृमि के कारण अपने राजस्थान के अंदर बाला एवं नारू रोग हो गया था, जिसको दो हज़ार के अंदर काफ़ी अथक प्रयासों से इसकी रोकथाम की गई। नेक्स्ट स्टार्ट करते हैं my dear friends, मोटापा। अब मोटापा क्या होता है? आपने देखा होगा गांव में जो पतले आदमी होते हैं ना, मेरे जैसे एकदम फिट रहते हैं, कोई बीमारी नहीं। लेकिन मोटे आदमियों के कहीं बीपी की बीमारी से ग्रसित होंगे, कईयों के चलने फिरने में प्रॉब्लम, कहीं उनके गेट में ही नहीं मारे, और कोई ज़्यादा ही मोटा हो गया तो उसको तो एक जगह से दूसरी जगह तक भी ट्रॉली में डाल के लेके जाना पड़ेगा या फिर कार में बिठा के लेके जाना पड़ेगा, बिल्कुल चला फिरा ही नहीं जा रहा। तो उनमें क्या होता है एक्चुअल में my dear friends, ये जो अपनी चमड़ी है, मान लो मेरी इतनी सी पकड़ में आ रही है, तो मोटे आदमियों में क्या है ना, ये इतनी सी नहीं आएगी पकड़ में, पकड़ में नहीं आएगी, मतलब आप ऐसे पकड़ना चाहोगे ना, यूं यूं पकड़ना चाहोगे तो ये पकड़ में नहीं आएगी, इतनी मोटी आएगी पकड़ में। और पकड़ में भी आएगी तो इसको ऐसे यूं अपन चूंटिया भरते हैं ना, वो चूंटिया नहीं भरने में आएगा उसके, इतनी मोटी होगी चर्बी। तो एक्चुअल में उन मोटे आदमियों में क्या समस्या होती है my dear friends, उनमें इस चमड़ी के अंदर वसा की एक मोटी परत जम जाती है और वो चमड़ी इतनी मोटी हो जाती है अंदर से वसा जमने के कारण। और ये किसके कारण होता है my dear friends, या तो या तो अपन क्या करें, जो खाना खाते हैं, जो खाना खाते हैं और जो अपन काम करते हैं उसके बीच अगर असंतुलन की स्थिति उत्पन्न हो जाए तो ये कंडीशन आ जाती है। दिन भर लेटे ही लेटे रहें, खाओ पियो और सो जाओ, खाएं काम धंधो न करा, तो भी मोटापा आ जाता है। व्यायाम नहीं करें, एक्सरसाइज नहीं करें तो भी मोटापा आ जाता है। तो ये कुछ मेन रीजन्स हैं जिनके कारण अपने शरीर में मोटापा आ जाता है। अब नेक्स्ट चीज़ ये है कि मोटापा मापा कहाँ से जाता है हुँ? तो देखिए my dear friends, मान लो मेरी लंबाई है कुछ एक लंबाई है, कुछ चौड़ाई है। लंबाई को चौड़ाई से गुणा करने के बाद जो भी आता है वो होता है अपना शरीर का मेजरमेंट। तो इसको जो मोटापे को मापने वो है B M I, body mass index, और इसको बोला जाता है हिंदी के अंदर शरीर का भार सूचकांक। मान लो किसी के शरीर का भार का सूचकांक, किसी की मान लो लंबाई और चौड़ाई का गुणा एक मीटर स्क्वायर है साहब, और इसके अंदर वजन है 25 केजी, 25 किलोग्राम, तो, तो ये एकदम फिट है। लेकिन अगर इस एक मीटर स्क्वायर के अंदर 30 किलोग्राम वेट हो गया तो उसको क्या कहेंगे? उसको बोलते हैं अपन साहब ये तो मोटा आदमी है, तो मोटापे से ग्रसित आदमी है। ओके my dear friends, तो एक्चुअल में मोटापे से कौन-कौन से रोग अपने को हो सकते हैं? मोटापा जब हो जाता है तो संभावित आयु घट जाती है। अपने जो बुढ़े डोकरे थे वो थोड़े से ज़्यादा जी रहे हैं, बाकी आजकल नॉर्मल एज हो गई राम जी के जाने की 80 साल, 80 साल में लुढ़क जाते हैं। लेकिन जो मोटा आदमी होगा ना, मोटा आदमी ऑटोमेटिक उसकी आयु रिड्यूस हो जाएगी, कम हो जाएगी। दूसरा होता है हृदय रोग। आजकल ये जो हृदय रोग है ये सबसे इंपॉर्टेंट हो गया है। अब आपने भी सुना ही होगा, अजी साहब हार्ट अटैक आ गया। उसी हार्ट अटैक को, वो जो हार्ट अटैक आना बोलते हैं हम नॉर्मल लैंग्वेज में, उसी को हृदय रोग बोलते हैं। थर्ड है मधुमेह होता है मोटे आदमियों में। मधुमेह क्या होता है? जो अपन बोलते हैं शुगर की बीमारी। ओके my dear friends, किसकी बीमारी? शुगर की बीमारी। और उसी शुगर की बीमारी को अपन मधुमेह बोलते हैं। थर्ड फोर्थ है निद्राकालीन श्वास समस्या। रात में जब सोते रहते हैं आदमी तब यूं खर्राटे भरते रहते हैं, और उसी खर्राटों को क्या बोलते हैं? निद्राकालीन श्वास समस्या। ये श्वास नली के अंदर परत मोटी हो जाती है और वो क्या करते हैं, ढंग से सांस ले नहीं पाते, इस कारण उनको खर्राटे की समस्या पैदा हो जाती है। और ये किसके कारण हो सकती है? इस मोटापे के कारण भी ये समस्या हो सकती है। नेक्स्ट देखते हैं my dear friends, मोटापा बढ़ने के क्या-क्या कारण हैं, किस-किस कारण से अपने को मोटापा बढ़ सकता है। अभी थोड़ी देर पहले अपन ने वो देखा था किस किस कारण से बढ़ता है। ऊर्जा सेवन एवं उपयोग के बीच असंतुलन। मान लो 4 तो रोटी खा रहे हैं और 2 रोटी के बराबर का ही काम कर रहे हैं, ओके my dear friends, तो उससे अपने मोटापा बढ़ जाएगा। अधिक वसा वाला भोजन करना, तेल, घी, मतलब जो फुल वसा वाले भोजन हैं, चर्बी युक्त भोजन हैं, वो ज़बरदस्त ठूसे जा रहे हैं, एकदम दमादम खाए जा रहे हैं, तो उससे भी अपना मोटापा बढ़ेगा। थर्ड है जंक फूड एवं कृत्रिम भोजन करना। आजकल जंक फूड का बड़ा ट्रेंड चलने लग गया। लोग मतलब हफ्ते में एक बार तो पक्का पक्का कैफे या रेस्टोरेंट के अंदर जाके खाना खाना पसंद करता है। भाभी जी कह देते हैं कि सुनो जी चलते हो, आज तो बाहर का खाना खा के आएंगे। अब बाहर के खाने में शामिल है अपने पिज़्ज़ा, बर्गर वगैरह वगैरह वगैरह। अब वो आती है ना लटे, क्या समझ गए होंगे आप लोग, नूडल्स वगैरह, तो वो खाना पसंद करते हैं। उसे बोल, बोला जाता है जंक Food. क्या बोलते हैं my dear friends? उसी को बोलते हैं अपन जंक Food. और कृत्रिम भोजन भी उसी को बोला जाता है, क्योंकि उसको कृत्रिम रूप से भी बनाया जाता है। आजकल कई जगह पे कृत्रिम रूप से भोजन बनाने लगे हैं, तो उसको बोला जाता है जंक Food. फोर्थ पॉइंट है कम व्यायाम एवं स्थिर जीवन यापन। सुबह उठ के अपन एक्सरसाइज नहीं कर रहे, मान लो अपना ऑफिशियल वर्क है, ऑफिस में जाएंगे, बैठेंगे, पेन चलाएंगे, उठ के वापस आएंगे, खाना खाया और सो गया। ये जो दिनचर्या है इसको बोलेंगे अपन स्थिर जीवन यापन। एक तरीके से स्थिर हो गई दिनचर्या। अपना जो शरीर है इसको कोई दुख नहीं दे रहे अपन, कोई दुख नहीं दे रहे। देखो किसान का जीवन आपने देखा होगा, किसान सुबह उठता है, खेतों में जाता है, पहले तो वो गाय भैंसों का गोबर उठा के पटकता है, फिर वहाँ पे उनकी सफाई करता है, गाय भैंसों को लेकर खेत पे जाता है, चारा काटता है। तो देखो उसको पसीना भी होता है और उसने मेहनत भी की, तो उसका स्थिर नहीं है जीवन यापन। उनको एक्सरसाइज करने की कोई ज़रूरत नहीं है। एक्सरसाइज करने की ज़रूरत किन लोगों को है? आजकल सोसाइटी के जो बाबू लोग हैं या जो बैठक का काम करते हैं, जो दिन भर बैठे रहते हैं, बैठ के काम करने वाले, ऑफिसों के अंदर काम करने वाले, जिनके ज़्यादा मतलब शरीर से पसीना नहीं निकलता काम करते वक्त, उन लोगों को व्यायाम की सख्त आवश्यकता है। अगर वो व्यायाम नहीं कर रहे हैं, एक्सरसाइज नहीं कर रहे हैं, तो उनके ऐसे तो तोंद आ जाएगी साहब थोड़े दिनों बाद में। वो किसका रीज़न है? वो इसी मोटापे का रीज़न है। ओके my dear friends, यहाँ तक आप सभी लोगों को I think clear होगा। और इसी मोटापे के कारण एक रोग और हो जाता है, उस रोग को हिंदी के अंदर तो बोला जाता है अवटु अल्पक्रियता। क्या बोलते हैं? अवटु अल्पक्रियता। अवटु अल्पक्रियता, ये तो काफ़ी डिफरेंट लग रहा होगा आपको वर्ड, लेकिन जब इसका इंग्लिश रूपांतरण देखते हैं, हाइपोथायराइडिज्म। हाइपोथायराइडिज्म, अब अपन ने कल देखा था कि थायराइड ग्रंथि यहाँ पे गले में होती है और इसके इस वर्ड के अंदर ही थायराइड छुपा हुआ है, तो इसका मतलब ये थायराइड से रिलेटेड कुछ वर्ड है। तो ये थायराइड ग्रंथि फूल जाती है और इससे सांस लेने में समस्या उत्पन्न हो जाती है। ये भी किसका कारण है? अपने इस मोटापे का कारण। नेक्स्ट देखते हैं my dear friends, रक्तचाप। रक्तचाप को आप पहली बार सुन रहे होंगे, लेकिन आप जानते पूरा है इसके बारे में। आपने सुना होगा मम्मी पापा बोलते हैं बेटा हमारी तो बीपी हाई होगी जी आज तो।
वो गाना भी सुना होगा, बीपी हाई हो गया छोरा रा जब पीली लुगड़ी डीजे पे आई, सुना होगा ना। तो वो बीपी हाई एक्चुअल में क्या होता है my dear friends, वो बीपी बोला जाता है ब्लड प्रेशर को, और ब्लड प्रेशर को अपन साइंस की लैंग्वेज में कहते हैं रक्तचाप। तो रक्तचाप की डेफिनेशन क्या हो गई? रक्त वाहिनियों में बहते रक्त द्वारा रक्त वाहिनियों की दीवारों पर डाले गए दबाव को ही रक्तचाप कहते हैं। नॉर्मल लैंग्वेज में यूं समझ सकते हैं अपन कि जब किसी पाइप में से पानी जाता है तो ये पानी पाइप की दीवारों पर ऐसे प्रेशर डालता है, ऐसे दबाव डालता है। इससे कई बार क्या होता है, जो हल्का फुल्का पाइप होता है ना, वो क्या करता है, कई जगहों से ऐसे मुड़ जाता है, मतलब यहाँ से बीच में से मोटा हो जाता है वो pipe. Okay my dear friends, वैसे ही क्या होता है, अपनी जो खून लाने ले जाने की जो धमनियां या शिराएं होती है, जिनको बोला जाता है रक्त वाहिनी। क्या? क्योंकि ये रक्त का वाहक होती है, इसको क्या बोलेंगे अपन? रक्त वाहिनी। रक्त प्लस वाहिनी, रक्त को ले जाने वाली, वहन करने वाली। रक्त का क्या हो गया ये? वाहन। तो इसको क्या बोला? रक्त वाहिनी। रक्त वाहिनी ये हो गई रक्त वाहिनी। अब इसके अंदर ये ज, ये रहा अपना दिल। अब दिल से रक्त जाएगा तो क्या होगा, इसकी दीवारों पर प्रेशर डलेगा और इसी को क्या बोलते हैं अपन? ब्लड प्रेशर, और हिंदी में बोल दिया रक्तचाप। अगर ऊपर आ जाए 90 से लेके 120 और नीचे आ जाए 60 से लेके 80, तो ये तो हो गई अपनी नॉर्मल बीपी। और अगर ऊपर इससे कम आती है, 90 से कम आती है या फिर 60 से कम आती है, तो ये हो गई लो बीपी। और इधर की साइड में 120 से ऊपर या 80 से ऊपर आ जाती है तो ये हो गई हाई बीपी। क्या हो गई? High BP. लो बीपी को कहा जाता है निम्न रक्तचाप और हाई बीपी को कहा जाता है उच्च रक्तचाप। अब ये होता क्या है निम्न रक्तचाप और उच्च रक्तचाप, ये भी देख लेते हैं साहब। देखेंगे अभी उच्च रक्तचाप रक्तचाप और निम्न रक्तचाप। इससे पहले देख लेते हैं कि बीपी नापी कहीं से जाती है। बीपी जो नापते हैं उस नापने के यंत्र को कहते हैं स्फाइग्नोमेनोमीटर। क्या बोला जाता है? स्फाइग्नोमेनोमीटर। और इसके अंदर नॉर्मल जो आदमी होता है, मान लो उसकी बीपी आई नब्बे बटा साठ या आ गई उसकी बीपी एक सौ बीस बटा अस्सी, या आ गई नॉर्मल बीपी। अब ऊपर वाले को बोला जाता है सिस्टोलिक। क्या बोलते हैं ऊपर वाले को? सिस्टोलिक। और नीचे वाले को बोलते हैं डायस्टोलिक। क्या बोलते हैं? डायस्टोलिक। अब देख लेते हैं सिस्टोलिक क्या है, डायस्टोलिक क्या है। सिस्टोलिक तो एक्चुअल में क्या होता है, ये रहा अपना दिल और ये जा रहा अपना ब्लड। तो ये जो अपनी वाहिनी है इसमें से ये जो ब्लड जा रहा है इस टाइम की सिचुएशन को बोलते हैं अपन सिस्टोलिक। क्या बोलते हैं? सिस्टोलिक। अब जब रक्त वापस आ गया, ठीक है, दिल तक वापस रक्त आ गया और दिल थोड़ी सी शांत अवस्था में आ गया, उसके अंदर रक्त के अंदर क्या मिला रहा है? ऑक्सीजन मिला रहा है। उस टाइम की सिचुएशन को बोला जाता है डायस्टोलिक। क्या बोला जाता है? डायस्टोलिक। आ गया आपके समझ में? अपनी बीपी को ये बटे बटे में क्यों लिखा? ऊपर वाला तो जिस टाइम पे रक्त वाहिनियों में रक्त बह रहा है उसका प्रेशर, और नीचे वाला जब रक्त शांत अवस्था में उसमें ऑक्सीजन मिला रहा है उस टाइम का प्रेशर, ऊपर और नीचे ऐसे लिख दिया, ऊपर वाले को सिस्टोलिक, नीचे वाले को डायस्टोलिक। इसकी लैंग्वेज बना के आप अपने हिसाब से वहां पे परिभाषा लिखोगे तो एकदम इजी वे में हो जाएगा। रटने से my dear friends कुछ नहीं होता। रटने पे ध्यान मत दो, उसको समझने पे ध्यान दो, अपने हिसाब की परिभाषा बताओ। रक्तवाहिनी वहां पे जाने के बाद याद नहीं आया तो अपने हिसाब से बनाओ। रक्तवाहिनी को क्या बोल सकते हैं? रक्त को ले जाने वाला साधन, रक्त को ले जाने वाला वाहन, तो वो बन गया रक्त वाहन। और रक्त वाहन चूंकि ये धमनी और शिरा होती है तो इसको बोल दिया रक्तवाहिनी। अब अपने हिसाब से वहां पे डेफिनेशन सेट करोगे तो बेटर रहेगा। रटने पे कम ध्यान, समझने पे ज़्यादा ध्यान। और वीडियो पसंद आई हो आपको तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कर देना my dear friends. निम्न रक्तचाप के अंदर क्या होता है? धमनियों एवं नसों में रक्त प्रवाह कम हो जाए। क्या हो जाए? अपने जो खून जा रहा है ये जाना कम हो गया। इससे क्या होगा? पौष्टिक आहार व ऑक्सीजन इंद्रियों तक नहीं पहुंचेगा। जब खून नहीं जा रहा, ये खून क्या करता है? अपनी प्रत्येक इंद्री तक ऊर्जा देने वाले साधन के रूप में काम करता है। यहाँ दिल के अंदर इस खून में ऑक्सीजन और ऊर्जा मिलती है और ये खून यहाँ से वो ऑक्सीजन और ऊर्जा लेके शरीर के प्रत्येक हिस्से तक पहुँचाता है। अगर ये खून जाना ही धीमा पड़ गया तो वहाँ तक ना तो ऊर्जा पहुँचेगी ना ऑक्सीजन पहुँचेगी, क्योंकि ये काम तो खून ही कर रहा है ना ऊर्जा ऑक्सीजन पहुंचाने का। तो ना तो ऊर्जा पहुंची ना ऑक्सीजन पहुंची, तो इससे क्या हो जाएगा? यह शरीर का ये अंग काम करना ही बंद कर देगा, या तो थोड़ी देर के लिए काम करेगा। और अगर आपके ज़्यादा ही लो बीपी हो गई, ज़्यादा ही लो बीपी में क्या होगा, यहाँ से वो खून भेजेगा ही नहीं, ठीक है, लो से लो हो गई तो यहाँ से खून जाएगा ही नहीं, तो ये परमानेंटली डैमेज भी हो सकता है ये अंग। परमानेंटली डैमेज मतलब अब इसमें यहाँ से आगे आगे खून जाएगा ही नहीं, खून नहीं जाएगा तो इसको आहार और ऑक्सीजन नहीं मिलेगी, जिससे यह क्या हो गया, डैमेज मतलब मृत हो गया।
नेक्स्ट है हाई बीपी। हाई बीपी के अंदर क्या होता है, धमनियों में दाब अधिक हो जाएगा, मतलब ये जो खून है ये खून का दौरा एकदम फुल फास्ट तरीके से हो जाएगा। ओके my dear friends, तो ये फास्ट तरीके से हो जाएगा तो अपना जी घबराने लगेगा और अपनी हालत ऐसे बावड़े जान हो जावली। ओके my dear friends, उच्च रक्तचाप के कारण देखो, किस कारण से अपने को हाई बीपी होती है। अपन ज़्यादा टेंशन ले ले वर्कलोड का, किसी से जल रहे हो कि यह तो मारो बेटो काफ़ी आगे नकल गयो और मारो कायो लो, जो तो सारा ही पढ़ लियो और मारो कायो लो, है। ऐसे दूसरों से अपने को जलन हो जाए, किसी चीज़ का भय सता रहा हो, किसी चीज़ का डर लग रहा हो अपने को, या फिर अपन अपने खाने के अंदर, खाने के अंदर मान लो मिर्च मसाले बहुत ज़्यादा खा रहे हैं, तेल की चीज़ें ज़्यादा खा रहे हैं, अचार वगैरह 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 बहुत ज़्यादा मात्रा में ले रहे हैं, तो इनसे भी अपने हाई बीपी की समस्या पैदा हो जाती है। शराब, ये आजकल की जीवन शैली के मुख्य तत्व हो गए लोगों के। इनका ज़्यादा सेवन भी इस उच्च रक्त रक्तचाप का कारण बन जाता है। तीसरा है श्रमहीन जीवन, श्रम ही नहीं करना, पसीना नहीं नहीं बहाना, और व्यायाम के अभाव से, किससे? अभाव से। व्यायाम नहीं कर रहे तो भी अपने उच्च रक्तचाप की समस्या पैदा हो जाती है। अब इसके निवारण भी देख लेते हैं कि क्या करें कि उच्च रक्तचाप में, मान लो सिगरेट नहीं पी रहे, दारू नहीं पी रहे, व्यायाम कर लिया थोड़ा सा और थोड़ा श्रम भी कर लिया, लेकिन ये चिंता, क्रोध, ईर्ष्या, भ्रम ये तो नहीं छोड़ सकते, ये तो दैनिक जीवन का हिस्सा है। किसी बात की चिंता भी होती है, किसी बात पे क्रोध भी आता ही है, ईर्ष्या भी होती है और भ्रम भी हो जाता है। ये दोनों समस्या आदमियों का ज़्यादा हो। ओके my dear friends, तो इसका निवारण, क्योंकि ये समस्या तो आम समस्या ये तो होती ही है, तो इसका कुछ निवारण भी होगा। निवारण है my dear friends, potassium युक्त चीज़ें खूब खाएं, कैल्शियम और मैग्नीशियम को संतुलित करें, ना तो ज़्यादा खाना है ना कम खाना है। कैल्शियम युक्त चीज़ें और मैग्नीशियम युक्त चीज़ें ना कम खाएं ना ज़्यादा खाएं, उसको एक बैलेंस्ड डाइट लें। नेक्स्ट है वसा, तेल, घी वगैरह थोड़ा सा लिमिट से खाएं। नेक्स्ट है my dear friends, धूम्रपान एंड मदिरा पान नहीं करें, ना तो सिगरेट बीड़ी पिएं ना पीने वाले के पास बैठें। मदिरा पान, शराब वगैरह नहीं पिए। इनसे हम लोग किसको कंट्रोल कर सकते हैं? अपना उच्च रक्तचाप को कंट्रोल कर सकते हैं। Okay my dear friends, next करें। नेक्स्ट है अपना गुटखा।
गांव, गली, घर, मोहल्ला सब जगह तानसेन, रजनीगंधा, विमल, गुटखा सब जगह अवेलेबल है। ओके, तो इसके ग्राहक भी इतने ज़्यादा है और इसके रोग भी इतने ज़्यादा है। किसी का जबड़ा खराब हो गया, किसी के दांत खराब हो गए, किसी का जबड़ा खुल नहीं रहा है। ये समस्या किससे पैदा हो रही है? अपने इस गुटके महाराज से। ओके my dear friends, तो ये गुटखा क्या होता है एक्चुअल में? ये क्या होता है, पाउच के अंदर पैक होता है। पाउच होता है, पाउच, छोटा सा पैकिंग, तो ये इजीली अवेलेबल हो जाता है और इसको हम सब बड़े फ़ायदे से चस्का लेके खाते रहते हैं और यही अपना सबसे बड़ा नुकसान कर देता है। इससे क्या होता है, जबड़े की मांसपेशियां कठोर हो जाती है और फिर जबड़ा खुलने कम लग जाता है। और ये किसके कारण होता है? ऐसा सब म्यूकस फाइब्रोसिस के कारण होता है। एक रोग आ गया यहाँ पे, कौन सा? सब म्यूकस फाइब्रोसिस। जैसे ही गुटखा आया, अपने को क्या याद रखना है? सब म्यूकस फाइब्रोसिस। क्या याद रखना है? सब म्यूकस फाइब्रोसिस, सब म्यूकस फाइब्रोसिस। इस रोग के कारण अपने जबड़े की मांसपेशियां कठोर हो जाती है और ये खुलना कम हो जाता है। My dear friends, इसका उपाय एक ही है, ना तो गुटको खाओ और बीमारी भगाओ। Okay my dear friends, next है अपना तंबाकू। जितने भी अपन धूम्रपान की वस्तुएं ग्रहण करते हैं उनको बोला जाता है तंबाकू। और तंबाकू किससे प्राप्त किया जाता है? निकोटियाना टोबैकम कूल सोलेनेसी की पत्तियों से। एक पेड़ का नाम है, क्या है? एक पेड़ का नाम है निकोटियाना टोबैकम। निकोटियाना टोबैकम तंबाकू इसी वर्ड से मिलके बना है। कूल सोलेनेसी नामक पेड़ होते हैं, उनकी पत्तियों से ये तंबाकू प्राप्त किया जाता है। और इन पत्तियों के अंदर एक से आठ प्रतिशत तक निकोटीन नामक एल्केलॉइड होता है और यही निकोटीन ऐसी चीज़ है जो इसकी लत पटक देता है। अपन ने एक बार चख लिया तो उसका चस्का पड़ जाता है और इसी निकोटीन के कारण हमें दूसरी बार भी उसकी तलब लगती है। हमें ऐसा महसूस होता है कि हमें आनंद प्राप्ति के लिए एक गुटखा, एक तंबाकू तो खाना ही चाहिए। ये किसके कारण हो रहा है? इनमें आता है निकोटीन, जिससे उसकी लत पड़ जाती है my dear friends. अब इनसे गुटखे से, तंबाकू से क्या-क्या हानियाँ होती है? हानियाँ होती है, एक तो देख लिया जबड़े की मांसपेशियाँ कठोर हो जाती है, कौन से के कारण? सब म्यूकस फाइब्रोसिस के कारण।
सबम्यूकस फाइब्रोसिस। और क्या हानियां होती है? इससे कैंसर हो जाता है, मुंह का कैंसर। इस गुटखा, ये गुटखा जो है इस मुंह के कैंसर का सबसे बड़ा कारण है भारत के अंदर और दुनिया के अंदर। नेक्स्ट होता है BP and heart beat. Blood pressure की समस्या और हार्ट बीट की समस्या इसी तंबाकू और गुटखे के कारण हो सकती है। गर्भवती महिलाओं में भ्रूण विकास की गति मंद पड़ जाती है। जो गर्भवती महिलाएं होती है वो अगर गुटखा खा रही है, तंबाकू का सेवन ज़्यादा कर रही है, सिगरेटें पीती है आजकल महिलाएं, अगर उस तंबाकू का सेवन ज़्यादा कर रही है तो उनके जो पेट में बच्चा पल रहा है, पेट में जो भ्रूण पल रहा है, उसके विकास की गति मंद पड़ जाती है और आगे उसके अंदर विकार भी उत्पन्न हो सकते हैं my dear friends. तो सभी से कहिए कि धूम्रपान ना करें, ना करने दें, गुटखा ना खाएं, ना खाने दें, बेचने वाले को भी रोकें, आस पड़ोस को समझाएं। ओके, आजकल वैसे ही कोरोना के अंदर गुटखा तो मिलना बंद हो रखा है। भगवान से दुआ करते हैं कि हमेशा हमेशा के लिए गुटखा बंद कर दे, ताकि ये बीमारियों के कहीं नामो निशान ही न रहे, फिर किताबों में पढ़ते रहें इनको। ओके my dear friends, यहाँ तक समझ में आ गया होगा। सिगरेट के धुएं से और क्या-क्या हो सकता है? आरबीसी नष्ट हो जाती है। अपने जो ब्लड है, खून है, खून के अंदर आरबीसी, डब्ल्यूबीसी और प्लेटिलेट्स होते हैं। आरबीसी किसको बोला जाता है? हीमोग्लोबिन को। हीमोग्लोबिन की जो कणिकाएं होते हैं, हीमोग्लोबिन के जो कण होते हैं, वो इस सिगरेट के धुएं से नष्ट हो जाते हैं। आंकड़े बोलते हैं कि पीने वाले जितने ग्रसित हैं उनकी तुलना में जो उनके साथ बैठने वाला है वो भी उतना ही ग्रसित है। ओके, नेक्स्ट है अपना मदिरा, जो अपना एल्कोहल होता है, जिसको हम नॉर्मली शराब भी बोलते हैं, जिसका फॉर्मूला होता है C two H five O H, ethyl alcohol. जो अपने पीने वाली मदिरा होती है उसको बोला जाता है एथिल एल्कोहल, जिसको पी के लोग बावड़े हो जाते हैं। इस मदिरा के क्या-क्या नुकसान होते हैं? ये यकृत में पहुंच जाता है और यकृत इसे क्या करता है, विषैला पदार्थ बना जाता है, जिससे ये अपने कई सारी बीमारियों का रीजन बन जाता है। नेक्स्ट है my dear friends, इससे आत्मनियंत्रण कमजोर हो जाता है। क्या? आत्मनियंत्रण। इसको पीने के बाद आदमी का खुद के ऊपर कंट्रोल नहीं रहता, वो कभी इधर डोलता है, कभी इधर डोलता है, टांगें लड़खड़ाने लग जाती है, मतलब खुद का कंट्रोल खुद पे नहीं रहता है। नेक्स्ट है वशीय यकृत रोग। नेक्स्ट है आर्थिक स्थिति कमजोर हो जाती है और सामाजिक प्रतिष्ठा को ठेस पहुंचती है, क्योंकि दारू पिएगा तो पैसा तो जाएगा, पैसा जाएगा तो आर्थिक स्थिति कमजोर हो जाएगी और आदमी शराब पीने के बाद इतना ज़्यादा मतवाला हो जाता है जिससे क्या होता है, उसकी सामाजिक प्रतिष्ठा को ठेस पहुंचती है। सामाजिक प्रतिष्ठा होती है my dear friends, एक तो अपन रहे रेपुटेटेड आदमियों के बीच में और एक अपने को दुत्कारे लोग कह रहे साला दारूडिया है ये तो जाने दो। ओके my dear friends, तो ध्यान रखना है, दारू नहीं। नेक्स्ट है my dear friends अफीम। अफीम क्या होता है? एक पौधा होता है, उसकी पत्तियों से प्राप्त होता है। उस पौधे का क्या नाम है? उस पौधे का नाम है पेपेवर सोमनीफेरम नाम का पौधा होता है, उसके कच्चा फल होता है, उस कच्चे फल के अंदर से दूध निकालते हैं और उस दूध, दूध से क्या बनता है? अफीम बनता है। और उस कच्चे फल के जो ऊपर वाला छिलका होता है उसको बोलते हैं अपन डोडे। क्या बोलते हैं? डोडे, जिनको गलाकर लोग बाग नशे के लिए यूज में लेते हैं। इस अफीम के जो ये फल है, इसका दूध है, इस दूध के अंदर मार्फिन, कोडीन, निकोटीन, सोमनीफेरिन और पेपेवरिन नाम के रसायन होते हैं और इन्हीं रसायनों से आदमी को नशा आता है। और लोग बोलते हैं कि दवाइयों के अंदर नशा आता है। वो दवाइयों के अंदर नशा my dear friends क्यों आता है? क्योंकि जैसे अपन दर्द निवारक दवा लेते हैं, क्या लेते हैं? दर्द निवारक दवा। दर्द निवारक दवा के अंदर जो अफीम के पौधे का ये जो दूध है जिसके अंदर मार्फिन, कोडीन, निकोटीन, सोमनीफेरिन, पेपेवरिन रहता है, इनमें से मार्फिन और कोडीन का यूज अपन दर्द निवारक दवा के अंदर लेते हैं। क्योंकि आपको पता है नशा क्यों करता है आदमी? नशा करता है आदमी जब ज़्यादा टेंशन हो जाती है तो वो क्या करता है, जैसे ही नशा किया तो आदमी का आत्मनियंत्रण खुद पे नहीं रहता है, तो वो टेंशन थोड़ी सी लो हो जाती है। दूसरा ये है कि नशा करने के बाद आदमी का दर्द गायब हो जाता है, क्योंकि दर्द की गोलियों में नशे के सामान मिला रहे हैं। मैं यूँ नहीं कहता कि आप नशा कीजिए, नशे से दूरी बनाए रखें, लेकिन मैं यूँ कह रहा हूँ कि ये जो नशा है ये अपना दर्द निवारक का भी काम करता है। तो ये दर्द निवारक गोलियों में क्या क्या मिलाया जाता है? मार्फिन और कोडीन। ये किससे प्राप्त हुआ? अफीम के पौधे से। अफीम के पौधे का क्या नाम है? पेपे, पेपेवर सोमनीफेरन। और पेपेवर सोमनीफेरन का कच्चा फल मिला, कच्चे फल से दूध निकाला, दूध से मार्फिन और कोडीन निकाला, मार्फिन कोडीन को किसमें डाल दिया? दर्द निवारक गोलियों में। Okay my dear friends, next क्या होता है? अपने जो भी राजस्थान के अंदर, यूपी के अंदर, एमपी के अंदर, इधर के आसपास के जो भी क्षेत्र है, इसके अंदर क्या है, अफीम का ज़्यादा ही है चस्का। कोई भी प्रोग्राम हो रहा है तो वहाँ पे बच्चे, बूढ़े, बड़े, औरतें सब अफीम लेंगे। कोई मान लो शादी ब्याह हो गया तो वहाँ भी अफीम लेंगे। कोई मज़ा आने वाली चीज़ हो गई, कोई प्रोग्राम हो गया तो वहाँ पे या तो अफीम ले लेंगे, या अफीम के दूध, अफीम के कच्चे फल से तो दूध प्राप्त कर लिया तो ये तो हो गया अफीम, और ये जो कच्चे फल का जो छिलका बचा उसको बोलते हैं डोडे, और उस डोडे को गला देते हैं रात को तो, और फिर वो पानी जो होता है उसको पीते हैं, और उससे भी आदमी को नशे की प्राप्ति होती है। नशे के अंदर वो आनंद और भ्रम की स्थिति में जीता रहता है। उसे यूं लगता है कि अपने सिवा दुनिया में कोई संतुष्ट नहीं है, और उस छोटे से आनंद की प्राप्ति के लिए वो अपने जीवन की सती करता है। किसको लेके? अफीम, मदिरा और अन्य नशीली दवाइयां लेके। ओके my dear friends, इसके ज़्यादा सेवन से क्या होता है? रोग प्रतिरोधक क्षमता कम हो जाती है, अपनी रोगों से लड़ने की क्षमता है वो कम हो जाती है, इम्यूनिटी सिस्टम कमज़ोर हो जाता है।
आजकल कह रहे हैं ना, जिसका इम्यूनिटी सिस्टम सही है वो कोरोना से लड़के वापस जीवन में आ गया। लेकिन क्या होता है एक्चुअल में, जैसे जैसे अपन बुढ़े होते जाते हैं वैसे वैसे अपना इम्यूनिटी सिस्टम कमज़ोर हो जाता है, और इम्यूनिटी सिस्टम कमज़ोर हो जाने के कारण हम में किसी भी बीमारी से लड़ने की क्षमता नहीं रहती। अपना शरीर है, शरीर के जो तत्व हैं, ये तत्व कोई छोटी मोटी बीमारी आ जाती है, ये अपना इम्यूनिटी सिस्टम सही है, इस पे पावरफुल वाला है, तो ये छोटी मोटी बीमारी को तो पास में भटकने भी नहीं देता। लेकिन ये क्या कर देती है, अफीम जो, जो नशा किया वो अपने इम्यूनिटी सिस्टम को, रोग प्रतिरोधक क्षमता को कम कर देगा, जिससे क्या होगा, अपना शरीर लोगों रोगों से लड़ना बंद कर देगा और लास्ट के अंदर अपने बुढ़ापे में असामयिक मृत्यु हो जाती है। जिस टाइम, जो टाइम अपने मरने का नहीं हुआ उस टाइम भी अपनी मृत्यु हो जाती है। किसके कारण? इस नशे की लत के कारण। नेक्स्ट देखते हैं my friends, अन्य नशीले पदार्थ। अन्य नशीले पदार्थों में आता है कोकीन, भांग, गांजा, चरस, हसीस और एलएसडी। ये एलएसडी सबसे सुपर है इनके अंदर। एलएसडी सबसे सुपर पावर वाला नशा होता है। कोकीन इजीली मार्केट में अवेलेबल रहती है। भांग तो भोले के भक्तों को चलती ही रहती है। इधर गांजा है, गांजा तो आजकल गांवों की बाहर हो रखा है। चरस, हसीस जैसे नशे लेने से भी लोग नहीं घबराते हैं। वो इनका यूज भी जानते हैं और इनके बारे में ये भी जानते हैं कि कोकीन से मेरा क्या नुकसान होने वाला है, भांग मेरे दिमाग पे क्या असर डालेगी, गांजे की मेरे को लत पड़ जाएगी, लत पड़ने के बाद वो नहीं छूटने वाली। लेकिन फिर भी लोग ये नशा कर रहे हैं। तो my dear friends, आप समझें, दूसरों को भी समझाएं, नशे की लत ना पड़ने दें। नेक्स्ट है दवाओं का दुरुपयोग। आजकल क्या होता है, जैसे कि आपने देखा कि अफीम के जो तत्व है मार्फिन व कोडीन, ये किस में यूज हो रहे हैं? दर्द निवारक दवाओं में। तो दवाएं भी एक्चुअली नशे के सामानों से बनती है। उन दवाओं के असर से, उस, उस नशे के असर से ही हम लोगों को नींद आती है, उस नशे के असर, असर से ही हम लोगों में पेन किलर का काम करता है वो नशा। और इसी कारण आजकल ये जो दवाइयाँ हैं, दवाइयों के अंदर क्या क्या होता है, मार्फिन होता है, पेथेडीन होता है, नाइट्राजिपाम होता है, डाइजिपाम होता है, और ये क्या है, सब नशे के सामान हैं। तो इन दवाइयों का यूज़ भी आजकल लोग नशे के लिए करने लग गए हैं। ये तो हो गई नशे की चीज़ें, अपने को नशा ना करना है ना करने देना है, लेकिन इनका ध्यान रखना है। कोई करे तो उनको ये समझाना है कि भैया मदिरा से क्या क्या होता है, यकृत में पहुंच जाता है जो इसे विषैला बना देता है, आत्मनियंत्रण कमजोर हो जाता है मदिरा से, वशीय यकृत रोग हो जाता है, आर्थिक स्थिति कमजोर होती है और सामाजिक प्रतिष्ठा को ठेस पहुंचती है। नेक्स्ट है अफीम। अफीम अपने को मिलता है पेपेवर सोमनीफेरस फेरम नाम के कच्चे फल से, और वो कच्चे फल के अंदर दूध निकलता है, उसको सुखाने से क्या बनता है, अफीम बनता है।
और इस दूध के अंदर मार्फिन, कोडीन, निकोटीन, सोमनीफेरिन और पेपेवरिन पाया जाता है। और दर्द निवारक दवाओं में जो ये अफीम के दूध से प्राप्त हुआ, अफीम के दूध के अंदर क्या था? मार्फिन और कोडीन। मार्फिन कोडीन का प्रयोग किसके अंदर होता है? दर्द निवारक दवाओं में। अफीम के ज़्यादा सेवन से रोग प्रतिरोधक क्षमता कम हो जाती है और असामयिक मृत्यु हो जाती है। देखते हैं खाद्य पदार्थों में मिलावट के दुष्प्रभाव। अब तक तो अब तक नशा देख रहे थे जिनसे अपने को नुकसान पहुंच रहा था। अब सिचुएशन इस तक हद तक पहुंच चुकी है कि लोग खाने के सामानों में काफ़ी ज़्यादा मिलावट करने लग गए हैं। आटा, आटे के अंदर कुछ मिला देंगे। दूध जो है, दूध दूध बना देते हैं डिटर्जेंट पाउडर से, तो ये क्या हो गई, एक तरीके की मिलावट हो गई। और उस मिलावट भरे दूध को अपन पीते हैं तो सोचिए कितना नुकसान होता होगा। चने का जो बेसन है उस बेसन में मक्की का आटा मिला देते हैं, वो मिलावट का सामान हो गया। राजस्थान, यूपी वगैरह इन राज्यों के अंदर अनुमानित 25 से 40 परसेंट मिलावट वाली चीज़ें बन रही है, जो कि हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत ही हानिकारक होती है। तो इन खाद्य पदार्थों में मिलावट के क्या-क्या दुष्प्रभाव होती है ये देखते हैं अपन। सबसे ज़्यादा जो दुष्प्रभाव आ रहा है खाद्य पदार्थों का, जिसमें मिलावट भी नहीं होती लेकिन वो दुष्प्रभाव का सबसे बड़ा कारण है, वो है अपना कोल्ड ड्रिंक्स। अपन जो पीते हैं, नहीं भैया मेरे लिए तो थम्स अप ले आना, कोका कोला नहीं चलेगी, मैं तो माउंटेन ड्यू पीऊँगा। वो जो माउंटेन ड्यू है, थम्स अप है, लिम्का है, वो सब कोल्ड ड्रिंक्स जो पेय पदार्थ होते हैं उसके अंदर आता है। और इन कोल्ड ड्रिंक्स के अंदर पाए जाने वाले लीडेन, डीडीटी, मेथेलियन और क्लोरपायरीफोस क्या करते हैं, कैंसर का कारण बनते हैं। अपने स्नायु, स्नायु होता है तंत्रिका तंत्र, ये जो लिगामेंट होते हैं इनके अंदर होते हैं स्नायु, इन स्नायु को कमजोर बना देता है और आदमी की प्रजनन संबंधी बीमारियों को बढ़ा देता है। कौन? ये कोल्ड ड्रिंक्स। और अपने प्रतिरक्षा तंत्र को खराब कर देता है। जैसे अफीम यही काम करता था, प्रतिरक्षा तंत्र को खराब कर रहा था, ये कोल्ड ड्रिंक भी वही काम कर रहा है, अपने प्रतिरक्षा तंत्र को खराब कर रहा है। इस कोल्ड ड्रिंक के अंदर ही फॉस्फोरिक अम्ल आता है, तो अपन पीते हैं, दांतों के टच होता है कोल्ड ड्रिंक। दांत क्या करता है, दो चीज अच्छी लगी उसे खींच लिया। दांत और जीभ किसका टेस्ट लेते हैं? मीठे खट्टे का टेस्ट कौन कौन लेते हैं? दांत और जीभ। अपनी तरफ खींच लिया तो वो फॉस्फोरिक अम्ल कहाँ चेंट गया? दांतों के चेंट गया। अब क्या करेगा वो? दांतों को गला देगा। एक्चुअल में फॉस्फोरिक अम्ल एक ऐसा अम्ल है जिसके अंदर लोहे को भी गलाने की क्षमता होती है। तो नेक्स्ट है एथिलीन ग्लाइकोल। एथिलीन ग्लाइकोल भी अपने कोल्ड ड्रिंक्स के अंदर मिलता है और एथिलीन ग्लाइकोल को हम लोग मीठे जहर के नाम से जानते हैं। बोरिक एसिड एरिथोबोरिक एसिड और बेंजोइक अम्ल मिलकर कोल्ड ड्रिंक्स को अति अम्लता प्रदान करते हैं। अम्लता क्या करती है? हमारे पेट में जाती है तो हमारे पेट में एसिडिटी उत्पन्न कर देती है। और कौन-कौन से रोग हैं? पेट में जलन कर देती है, उससे खट्टी अडकारें आती है, दिमाग में सनसनी फैला देती है, चिड़चिड़ापन फैला देती है दिमाग में, और एसिडिटी हड्डियों के विकास में अवरोध उत्पन्न कर देती है। तो देखिए my dear friends, ये जो कोल्ड ड्रिंक है कितने सारे नुकसान कर रही है। कोल्ड ड्रिंक्स तो कोल्ड ड्रिंक्स है, आजकल दूध में मिलावट हो रही है, बेसन के आटे में मिलावट हो रही है, आटे में मिलावट हो रही है, कोई भी ऐसा सामान खाद्य पदार्थ नहीं बचा जिसके अंदर मिलावट नहीं हो रही है। जो अपने नॉर्मल मिर्ची टमाटर वगैरह भी आते हैं, इनमें भी आजकल इंजेक्शन आने लग गए। इनको इंजेक्ट किया जाता है, जहां ये दस दिन में पककर खड़ी होती है फसल, वहां ये पाँच दिन में यूं चुटकियों में पककर खड़ी हो जाती है। नेक्स्ट my dear friends, जब ये नकली बनाने का गोरख धंधा और मिलावट का गोरख धंधा बढ़ गया तो इनके लिए एक समिति गठित की गई जिसका नाम था मासेलकर समिति। मासेलकर समिति का क्या प्रावधान था कि जो भी नकली सामान बना रहा है उनको मृत्यु दंड दे दो। लेकिन गवर्नमेंट नकली सामान बनाने के लिए ही मृत्युदंड नहीं दे सकती। इसके बाद गवर्नमेंट ने एक नियम भी बनाया था सुरक्षित भोजन के संदर्भ में उन्नीस सौ चौवन के अंदर खाद्य पदार्थ अल्प मिश्रण निषेध अधिनियम, जिसको पी एफ ए की शॉर्ट फॉर्म के नाम से जाना जाता है, और इस नियम के अंतर्गत दोषी को कड़ी से कड़ी सजा का प्रावधान था। लेकिन यह नियम भी एक कठपुतली बनकर रह गया। लोग गिरफ्तार तो होते थे लेकिन जल्द ही वापस आ जाते थे और अपना वही गोरख धंधा स्टार्ट कर देते थे। तो my dear friends, इस चैप्टर में हम लोगों ने देखा कि कैसे कुपोषण फैलता है। कुपोषण होता है प्रोटीन कुपोषण, खनिज कुपोषण और विटामिन कुपोषण। उसके बाद हम लोगों ने देखा कैसा पानी पीना चाहिए, संतुलित आहार करना चाहिए, पानी के भी क्या दुष्प्रभाव होते हैं और पानी को कैसे पीना चाहिए। उसके बाद देखा किन किन चीज़ों से हमें नशा होता है और नशे के कारण क्या-क्या दुष्प्रभाव होते हैं। उसके बाद देखा my dear friends, खाद्य पदार्थों में नकली सामानों की मिलावट हो जाने से खाद्य पदार्थ भी नकली हो गए हैं। तो इन सब से बच के रहना है। आशा करता हूँ आपको ये हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी और वीडियो पसंद आई हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.